Hello friends, once again welcome to my YouTube channel Best Knowledge. First of all, please don't forget to like and comment my videos. So so, आज हम पढ़ रहे हैं Bsc 4th semester में मैथ्स का चैप्टर नंबर 2 का सेकंड लेक्चर। इसके एक लेक्चर हो चुका है, चैप्टर नंबर 2 का एक लेक्चर हो चुका है और चैप्टर नंबर 1 के भी सारे लेक्चर्स हो चुके हैं। अगर आपको प्रीवियस के मेरे लेक्चर्स देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी बनी बनाई प्लेलिस्ट का लिंक आपको दे दूंगी, आप वहां से जाकर मेरे प्रीवियस के सारे लेक्चर्स देख सकते हैं। सो Bsc 4th semester में मैथ्स की दो बुक लगी हुई हैं। फर्स्ट बुक के लेक्चर्स चल रहे हैं, फर्स्ट बुक के चैप्टर नंबर 2 आपका चल रहा है। फर्स्ट बुक जिसका नेम है डिफरेंशियल इक्वेशन, उसका चैप्टर नंबर सेकंड जिसका नेम है partial differential equation of the first order, जिसके बारे में हम अपने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कशन कर चुके हैं कि partial differential equation क्या होती है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी हम कर चुके हैं। इस चैप्टर में आपके एक और इक्वेशन के बारे में हम पढ़ेंगे जिसका नेम है Lagrange Linear equation, कि Lagrange Linear equation क्या होती है और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। सो, आज हम डिस्कस करेंगे Lagrange Linear equation के बारे में। सो, स्टार्ट करते हैं। सो, देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर नोट किया है Lagrange linear equation. So Lagrange linear equation क्या होती है या इसको हम कैसे पहचानेंगे कि कोई इक्वेशन Lagrange Linear equation है। So form of the differential equation, अगर आपको किसी differential equation इस फॉर्म में मिलती है P P plus Q Q equals to K R, अगर आपको कोई differential equation इस फॉर्म में मिलती है capital P small P plus capital Q small Q equals to K R, तो वो आपकी लीनियर Lagrange Linear equation कहलाती है, जहां पर स्मॉल पी और स्मॉल क्यू की वैल्यू ये होती है। कैपिटल पी तो एज इट इज है, पी की कोई वैल्यू होगी, जब हम क्वेश्चन करेंगे इससे रिलेटेड तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। लेकिन स्मॉल पी की जो वैल्यू होती है वो del Z by del X होती है एंड स्मॉल क्यू की जो वैल्यू होती है वो del Z by del Y होती है। ये मैं अपने प्रीवियस वाले लेक्चर में बता चुकी हूँ, स्मॉल पी और स्मॉल क्यू की value del Z by del X and del Z by del Y होती है रेस्पेक्टिवली, बिकॉज ये जो होते हैं पार्शियल डेरिवेटिव्स होते हैं in the partial differential equation and it is a partial differential equation. So previous वाली वीडियो जो है, जो लेक्चर है, वो काफ़ी रिलेट कर रहा है इस लेक्चर से, तो आपको मैं एडवाइस करूंगी कि आप पहले प्रीवियस का लेक्चर देख लें, तो ये चैप्टर और ये टॉपिक दोनों ही काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आएंगे। सो, ये तो बात मैंने आपको बताई कि लैग्रांज इक्वेशन की फॉर्म क्या होती है, कि उसको कैसे पहचानते हैं। अब लैग्रांज इक्वेशन को सॉल्व कैसे करते हैं मैं आपको वो और एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इक्वेशन में सबसे पहले ये जानने की कोशिश कीजिए कि वहाँ पर पी क्या है, क्यू क्या है एंड then are क्या है। सबसे पहले आप ये जानने की कोशिश कीजिए। उसके बाद हम बनाते हैं लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन। क्या बनाते हैं? Lagrange auxiliary equation. तो लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाने के लिए मैं आप लैंग्वेज लिख देती हूँ पहले, the Lagrange auxiliary equation. Lagrange auxiliary equation is इस तरह से होती है। लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन होती है d x over P, d y over Q and d d z over R, ये होती है। ठीक है, किस तरह से आपने इसके ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालेंगे? ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालने के लिए d x over P equals to d y over Q equals to d z over D R. P Q R आप क्वेश्चन में से ही फाइंड करेंगे, पी क्यू आर, ठीक है, और यहाँ पर वैल्यूज को पुट करके लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन को फाइंड करेंगे। अब उसके बाद हम यहाँ पर फाइंड करने के बाद इसका मैं फॉर्मेट लिख देती हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करती हूँ। सो देखिएगा, मैंने इसका पूरा फॉर्मेट नोट कर दिया है, मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। यहाँ तक तो मैंने आपको समझा दिया था। उसके बाद है find two independent integrals of these auxiliary equation. इस ऑक्सिलरी इक्वेशंस के हम टू इंडिपेंडेंट इंटीग्रल्स फाइंड करेंगे, जिसको हम कह सकते हैं you and we. इस ऑक्सिलरी इक्वेशन को फाइंड करने के बाद हम टू इंडिपेंडेंट इंटीग्रल फाइंड करेंगे, जिसको हमने you and we दे दिया। तब Lagrange Linear equation का जो सॉल्यूशन होगा, जो जनरल सॉल्यूशन होगा, then the general solution is given by कुछ इस तरह से होगा। वो फंक्शन होगा यू और वी का, या फिर वो फंक्शन we या यू का, कुछ भी हो सकता है। वो फंक्शन you और वी का भी हो सकता है, we and you का भी हो सकता है, आगे पीछे लिखा है और कुछ भी नहीं है। तो वो हम इस तरह से लिख सकते हैं, v equals to के एफ यू या F v is equal to U. इसका मतलब है v के इक्वल लिख के f का फंक्शन लिख दो या u के इक्वल लिख के v का फंक्शन लिख दो। जब हम क्वेश्चन करेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा। तो अब हम क्वेश्चन पर ही आते हैं। इसका फॉर्मेट हमने अच्छे से समझ लिया है कि Lagrange Linear equations कैसे होती है और उसका फॉर्मेट क्या है। स्टेप बाय स्टेप इसको करेंगे और समझेंगे। सो मैं क्वेश्चन नोट करती हूँ नेक्स्ट पेज पर और आपको एक्सप्लेन करती हूँ। सो देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर एक क्वेश्चन नोट किया है, P tan x plus Q tan y equals to tan z. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये यहाँ पर पहचान करनी है कि ये एक Lagrange Linear equation है। सो आपने कैसे पहचान किया, देखिए यहाँ पर आप जब कंपेयर करेंगे इस इक्वेशन से P P plus Q Q equals to के आर से, तो ध्यान से देखिएगा कंपेयर करने पर यहाँ पर पी और ये वाली वैल्यू भी होगी पी की, कैपिटल पी की वैल्यू होगी tan x and small q, फिर कैपिटल क्यू की वैल्यू होगी टेन वाई एंड are की वैल्यू होगी टेन जेड। ठीक है, ये देखिएगा। सो, इसी तरह आपने इसके पहचान करनी है। जस जिन इक्वेशंस में आपको P और Q find हो रहे हैं, P और Q दिख रहे हैं, उसका मतलब है वो इक्वेशन किसकी है, Lagrange Linear equation है। ठीक है, सो अब हम इसको इस तरह से दिखा सकते हैं, on comparing On comparing P P plus Q Q equals to के आर, मैंने इस इक्वेशन से इसको कंपेयर किया। जब मैं इस इक्वेशन से कंपेयर करूँगी सो पी तो पी है, स्मॉल पी तो पी है एंड स्मॉल क्यू भी क्यू है, बट आपको यहाँ से कैपिटल पी की वैल्यू निकल रही है। कैपिटल पी की वैल्यू है टेन एक्स, ठीक है। फिर स्मॉल क्यू की वैल्यू क्यू ही है, स्मॉल कैपिटल क्यू की वैल्यू है ten Y, and then R की वैल्यू है टेन जेड। यहाँ से हमने पी क्यू एंड आर की वैल्यू फाइंड की है, जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको बताया था पी क्यू एंड आर की वैल्यू फाइंड करेंगे। उसके बाद हम क्या फाइंड करते हैं, आप यहाँ पर देखिए, उसके बाद हम लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन को फाइंड करते हैं। सो हम यही करेंगे, लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालेंगे। तो लेग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन के लिए क्या होता है, D x over P equals to D Y over Q and equals to के D Z over R. D x over P equals to D Y over Q and equals to D Z over R, ठीक है। सो हम यही करेंगे डी एक्स। सो यहाँ पर देखिए पी की वैल्यू कितनी है, पी इज टेन एक्स, तो हम यहाँ पर टेन एक्स पुट कर देंगे, ten x equals to D Y over Q, Q की वैल्यू कितनी है टेन वाई, सो हम यहाँ पर क्यू की वैल्यू के प्लेस पे टेन वाई पुट करेंगे and equal to D Z over R, R ten Z. Auxiliary equation हमने ये बना दी है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, क्या करते हैं, ये तीन टर्म्स है हमारे पास, वन टू थ्री, इनमें से कोई से भी दो टर्म्स को हम ले लेते हैं। सो मैंने स्टार्टिंग के ये टू टर्म्स को ले लिया है, स्टार्टिंग के टू टर्म्स को ले लिया है, तो मैं इसको इस तरह से लिख सकती हूँ। देखिए कॉट एक्स डी एक्स किस तरह से लिखा है मैंने, वन ओवर टेन एक्स की वैल्यू कितनी होती है cot x, one over tan x की वैल्यू होती है कॉट एक्स, तो d x as it is equals to one over tan y की वैल्यू होती है कॉट वाई डी वाई। ये ट्रिग्नोमेट्री में आपने पढ़ा होगा, वन ओवर टेन होता है कॉट, वन ओवर टेन होता है कॉट। सो यह आ गया। ये मिलने के बाद हम करते हैं इसका इंटीग्रेशन, ऑन इंटीग्रेशन, ठीक है, हम इसका इंटीग्रेशन करते हैं। इंटीग्रेशन करने के लिए ये साइन लगा देते हैं इंटीग्रेशन का, cot x d x. Similarly R H S and L H S दोनों में लगाएंगे हम इंटीग्रेशन का साइन, कॉट वाई। इंटीग्रेशन करते हैं, कॉट एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग साइन एक्स, तो लॉग साइन एक्स।
Equals to cot y का इंटीग्रेशन होगा लॉग साइन वाई। एक कांस्टेंट अटैच होता है जब इंटीग्रेशन करते हैं, सो हम यहाँ पर लॉग के टर्म्स में ले लेते हैं लॉग सी वन। एक कांस्टेंट अटैच किया है, हमारा इंटीग्रेशन लॉग के टर्म्स में आ रहा है, तो हमने एक कांस्टेंट भी लॉग के टर्म्स में ही कर लिया है लॉग सी वन। इतना आपको क्लियर होना चाहिए काफ़ी अच्छे से, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब लॉग की आपको प्रॉपर्टी पता है क्या है, देखिए कैसे, लॉग साइन एक्स तो as it is, log sine y plus log c one. जब लॉग के दो टर्म्स प्लस में होते हैं तो वो मल्टीप्लाई में आ जाते हैं, इस तरह से इसको लिख सकते हैं log sine y c one. Log अगर दो बार लिखा हुआ है और प्लस में होता है तो वो मल्टीप्लाई में आ जाते हैं उसके टर्म, तो साइन वाई और सी वन मल्टीप्लाई में आ गए। लॉग से लॉग कैंसिल, तो क्या बचता है साइन एक्स आपका एल एच एस में and then R H S में साइन वाई सी वन। यहाँ से आपको ये वैल्यू मिलती है। उसके बाद हम यहाँ से सॉल्व करते हैं सी वन की वैल्यू। सी वन की वैल्यू फाइंड करेंगे तो सी वन की वैल्यू आएगी sine x over sine y. So ये हमने फाइंड की सी वन की वैल्यू। अब देखिए जैसे हमने स्टार्टिंग के टू टर्म्स लिए थे, अब हम लेंगे लास्ट के टू टर्म्स। अभी हमने स्टार्टिंग के टू टर्म्स लिए थे, अब हम लास्ट के टू टर्म्स लेंगे, ये वाला सेकंड वाला टर्म एंड थर्ड वाला टर्म। तो जब सेकंड वाला टर्म लेंगे, सो मैंने आपको बताया वन ओवर टेन को कॉट लिख सकते हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं cot y d y equals to, इसको लिख सकते हैं cot z because one over tan z cot z d z as it is. Again बिल्कुल सेम प्रोसेस जैसे हमने इसमें किया है वैसे ही हम इसमें करेंगे ऑन इंटीग्रेटिंग। ठीक है, जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे L H S and R H S में इंटीग्रेशन का साइन लगा देते हैं, इंटीग्रेशन का साइन लगा दिया है cot y integration of cot z d z, integration करेंगे so again log sine y integration में इधर एंड इधर आएगा log sine z plus log c two, because अभी हमने ऊपर कांस्टेंट जो ऐड किया था वो सी वन किया था, सो हम जो नीचे कर रहे हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर सी टू ले ले रहे हैं log constant log c two. So log की प्रॉपर्टी से प्लस वाले आ गए हैं आपके मल्टीप्लाई में log sine z c two. ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। अब लॉग से log cancel, sine y is equal to sine z c two, ये आपको यहाँ से मिल गई है। अब नेक्स्ट पेज पर मैं एक्सप्लेन करती हूँ। आप क्या करेंगे, सी टू की वैल्यू फाइंड करेंगे। सी टू की वैल्यू किस तरह निकलेगी, C two is equal to कितना आ जाएगा, sine y upon sine z, sine y upon sine z. So आपने देखा हमने लैग्रांज इक्वेशन पहले सबसे पहले पहचानी कि वो लैग्रांज इक्वेशन है और लैग्रांज इक्वेशन से कंपेयर करके पी क्यू एंड आर की वैल्यू फाइंड की and then auxiliary equations use किया। आप यहाँ पर लिख सकते हैं the Lagrange auxiliary equation is ये ये हमने पूरी लैग्रांज ऑक्सिलरी इक्वेशन फाइंड की। उसके बाद हमने स्टार्टिंग के टू टर्म्स लेके एक कांस्टेंट की वैल्यू निकाली एंड लास्ट के टू टर्म्स लेके सेकंड कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड की। अब इसकी जनरल आंसर जो है, इसका जनरल सॉल्यूशन जो है वो कैसे निकलेगा, hence the, hence the general solution is given by, इसका जनरल सॉल्यूशन निकलेगा इस तरह से। एक फंक्शन में रख देते हैं, दो कांस्टेंट फाइंड करते हैं, उसके बाद हम फंक्शन में रख देते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हमने टू इंडिपेंडेंट इंटीग्रल लिए थे you and we, और उसको फिर हमने फंक्शन में रख दिया था, फंक्शन में रखकर जीरो के इक्वल दिखा दिया था। तो सिमिलरली हम यहाँ पर भी यही करेंगे। क्या करेंगे, हमने हमारे यहाँ पर you and we के प्लेस पर क्या है, C one and C two, so दो कॉन्स्टेंट है, उन्हें हम फंक्शन में रख देते हैं। फर्स्ट कांस्टेंट था sine x over sine y and then second constant है sine y over sine z. इस तरह से हमने ये दो कांस्टेंट को इक्वल्स टू के जीरो निकल दिया और यही आपका जनरल सॉल्यूशन आ गया लैग्रांज इक्वेशन का। इसी तरह से लैग्रांज इक्वेशन के क्वेश्चंस होते हैं। मैंने अभी एक क्वेश्चन बताया, मैं एक और क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन करती हूँ जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि लैग्रांज इक्वेशन के क्वेश्चंस कैसे होते हैं। ठीक है, सो नेक्स्ट, सो देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर एक और क्वेश्चन नोट किया है, P minus Q equals to के Z x plus Y. So यहाँ तो और भी इजी हो गया है। देखिए कैसे स्मॉल पी और स्मॉल क्यू दे रखा है, कैपिटल इसके साथ कोई टर्म ही नहीं है जिसको हम कैपिटल पी और कैपिटल क्यू बोलें, इसके साथ कोई टर्म नहीं है। इसका मतलब कैपिटल पी की वैल्यू वन है, कैपिटल क्यू की वैल्यू भी वन है एंड are की वैल्यू आर एच एस में होती है, Z over X plus Y है। सो बिल्कुल प्रीवियस वाले क्वेश्चन जैसा ही इस क्वेश्चन को करना है। On comparing capital P small P plus capital Q small Q equals to क्या, जब हम इससे कंपेयर करेंगे तो कैपिटल पी की वैल्यू आएगी वन एंड स्मॉल क्यू की वैल्यू आएगी माइनस वन एंड आर की वैल्यू आएगी Z over X plus Y. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, Lagrange equation auxiliary equation find करते हैं। The Lagrange, Lagrange auxiliary Equation is Lagrange auxiliary equation क्या होती है? D x over P equals to d y over Q equals to d z over R. So वही करेंगे d x over one because P is one and d y over minus one because Q is minus one and d z over z over x plus y because R is z over x plus y. So मैंने यहाँ पर ऑक्सिलरी इक्वेशन रख दिया। उसके बाद स्टार्टिंग के दो टर्म्स लेते हैं और उसका इंटीग्रेशन करते हैं। सो स्टार्टिंग के टू टर्म्स लिया और उनका मैंने इंटीग्रेशन करा ऑन इंटीग्रेशन, ऑन इंटीग्रेशन, ठीक है। जब मैं इसका इंटीग्रेशन करूँगी स्टार्टिंग के टू टर्म्स का, तो मैंने इस तरह से इंटीग्रेशन का साइन यहाँ पर मैंने लगा दिया है। तो जब मैं इंटीग्रेशन करूँगी तो डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स एंड देन यहाँ d y over minus one का इंटीग्रेशन माइनस वाई और एक कांस्टेंट अटैच होगा प्लस के सी वन। सी वन यानी कि कांस्टेंट की वैल्यू हम फाइंड करते हैं, तो सी वन की वैल्यू कितनी आएगी, एक्स प्लस वाई। सो देखिएगा सी वन की मैं वैल्यू इजीली फाइंड कर चुकी हूँ। मैं साइड में यहीं पर लास्ट के टू टर्म्स लेती हूँ और यहाँ से फाइंड करती हूँ सी टू की वैल्यू। तो सी टू की वैल्यू फाइंड करने के लिए मैंने लास्ट के टू टर्म्स लिए हैं, यानी कि डी वाई ओवर माइनस के वन लिया है and d z over z over x plus y लिया है। इन दोनों का मैं इंटीग्रेशन कर रही हूँ, इन दोनों का मैं क्या कर रही हूँ, इंटीग्रेशन। सो यहाँ पर जब मैं एल एच एस में इंटीग्रेशन करूँगी तो एल एच एस में इंटीग्रेशन करने पर, सो इसका इंटीग्रेशन करने पर आएगा माइनस के वाई और एक मैं यहाँ पर कांस्टेंट अटैच कर देती हूँ सी टू। आप किधर भी कर सकते हैं कांस्टेंट अटैच, एल एच एस में भी एंड आर एच एस में भी, ठीक है। अब मैंने इधर क्यों नहीं अटैच किया अभी आपको समझ में आएगा। जब मैं इस वाले टर्म का इंटीग्रेशन करूंगी तो एक्स प्लस वाई ऊपर जाएगा एंड जेड नीचे जाएगा। डी जेड लिखा हुआ है, इसका मतलब आपको जो इंटीग्रेशन करना है वो जेड के रेस्पेक्ट में करना है। तो इंटीग्रेशन जब जेड के रेस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स प्लस वाई तो कांस्टेंट है, तो x plus y as it is रहेगा एंड वन ओवर जेड का जो इंटीग्रेशन होता है वो लॉग जेड होता है। वन ओवर जेड का इंटीग्रेशन लॉग जेड और एक्स प्लस वाई, आप ध्यान से देखिए एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी है, सी वन। तो यहाँ पर मैं एक्स प्लस वाई की जगह लिख सकती हूँ सी वन। ये वाला स्टेप आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, इसलिए दोबारा बता देती हूँ। D y over minus one का इंटीग्रेशन होता है minus y plus c two, मैंने यहाँ पर एक कांस्टेंट अटैच किया है, ठीक है। फिर यहाँ पर इस वाले टर्म का इंटीग्रेशन करने के लिए z over x plus y लिखा है डिनोमिनेटर में, एक्स प्लस वाई ऊपर जाएगा तो एक्स प्लस वाई एक कांस्टेंट है एंड एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी है, सी वन। तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू मैंने यहाँ पे लिख दी है सी वन। फिर रिमेन होगा one upon z d z and one upon z का इंटीग्रेशन होता है लॉग जेड। सो यहाँ पर एक कांस्टेंट पहले से है, इसलिए मैंने इधर एक कांस्टेंट को ऐड किया है, ना कि इधर। अब देखिए आपको सी टू की वैल्यू निकालनी है, तो सी टू की वैल्यू कितनी आएगी, सी टू की वैल्यू आएगी c one log z plus के वाई, ये आपने फाइंड कर लिया है सी टू। सी वन भी फाइंड कर लिया, सी टू भी फाइंड कर लिया। अब क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ कुछ नहीं करते, इसका हम जनरल सॉल्यूशन लिखते हैं। Hence the general solution is given by, function में दोनों कांस्टेंट को लिख देते हैं, x plus y comma constant c one है, सो आप यहाँ पर कांस्टेंट सी टू की वैल्यू में यहाँ पर सी वन के प्लेस पर क्या लिख सकते हैं, x plus y log z plus y equals to zero. Equals to में ज़ीरो लगाना ना भूलें। और देख रहे हैं यहाँ पर सी वन के प्लेस पर मैंने सी वन की वैल्यू रख दी है। सो ये इसका सॉल्यूशन हो गया इस क्वेश्चन का। अच्छा, आपके बुक्स में इसका सॉल्यूशन चेंज भी हो सकता है। क्यों हो सकता है उसका रीज़न मैं बताती हूँ आपको। वो इसलिए हो सकता है जब हम इंटीग्रेशन करते हैं तो हमने जैसे स्टार्टिंग के टू टर्म्स ले लिए एंड देन लास्ट के टू टर्म्स ले लिए हमने, ऐसा करके हमने सॉल्व किया है। कभी-कभी ऐसा करते हैं स्टार्टिंग के टू टर्म्स ले लिए एंड देन यहाँ पर सॉल्व करने में उन्होंने ये फर्स्ट वाला एंड लास्ट वाला टर्म ले लिया हो, तो उससे क्या होता है आपका आंसर में एक्स वाई जो होते हैं वो चेंज हो जाते हैं और आंसर आपका चेंज हो जाता है। तो ये आंसर भी बिल्कुल सही है और वो आंसर भी बिल्कुल सही है, बस आंसर चेंज होने का रीज़न ये है कि हमने ये ले ली हैं टर्म्स एंड देन ये वाले लास्ट के टू टर्म्स लिए हैं, इन्होंने हो सकता है फर्स्ट और थर्ड वाला टर्म ले लिया हो यहाँ पर। सो आप कोई से भी दो टर्म्स ले सकते हैं, पहले के दो ले लीजिए फिर दो ले लीजिए, या फिर ये वाला ये वाला ले लीजिए, कोई से भी आप टर्म्स ले लीजिए, बस आपका जो सॉल्यूशन है वो सही होना चाहिए। सो इस तरह से लैग्रांज इक्वेशंस के क्वेश्चन होते हैं और काफ़ी इजी होते हैं मेरे हिसाब से, तो इसके क्वेश्चंस काफ़ी इजी हैं। और अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, वो डाउट मैं आपका क्लियर कर दूंगी। Thank you friends for watching my video, please share, like and comment. Thank you friends.